नमस्कार, सलाम। NewsClick में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। आज ऐसा दौर है जब बड़े बड़े मानवतावादी, समाजवादी, यहां तक कि गांधीवादी लोग भी देशद्रोही कहे जाने लगे हैं। आज हमारे साथ हैं एक ऐसे ही शख्स, गांधी पीस फाउंडेशन यानी गांधी शांति प्रतिष्ठान के अध्यक्ष कुमार प्रशांत। प्रशांत जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
आपने बेखौफ होकर आरएसएस, सावरकर और KASHMIR पर अपनी राय जाहिर की और इसे लेकर आप पर कुछ हमले शुरू हो गए, आपके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया। मैं आपसे बारी बारी इस बारे में जानना चाहूँगा। सबसे पहले KASHMIR पर आपकी राय, जिसे आपने एक साझा पत्र द्वारा, जिसमें गांधी स्मारक निधि के अध्यक्ष भी शामिल हैं और गांधी पीस फाउंडेशन से आप और तमाम लोग, रजा फाउंडेशन, एक पत्र भी जारी किया, उसमें भी अपने KASHMIR के बारे में राय जाहिर की। तो सबसे पहले आपकी KASHMIR के बारे में राय क्या है?
KASHMIR हम लोगों को, खासकर गांधी को मानने वाले लोगों को, विरासत में मिला हुआ है। आज़ादी से कोई दस सप्ताह पहले गांधी जी पहली बार और आखिरी बार KASHMIR गए थे और वहाँ की एक जनसभा में उन्होंने ये कहा था कि मैं ये पूछने नहीं आया हूँ कि KASHMIR कहाँ जाने वाला है, मैं तो सिर्फ ये जानने आया हूँ कि KASHMIR के लोग चाहते क्या हैं। KASHMIR का फ़ैसला KASHMIR के लोग करेंगे। और फिर वो कह गए कि KASHMIR के लोगों का मेरा मतलब है कि KASHMIR रहने वाले मुसलमान, KASHMIR में रहने वाले पंडित, KASHMIR रहने वाले डोगरा जाति के लोग, KASHMIR रहने वाले सिख लोग, ऐसे चार लोगों का जिक्र उन्होंने किया और उन्होंने कहा कि ये जो कहेंगे KASHMIR का फ़ैसला तो वही होगा। मैं अपनी तरफ से कहने आया हूँ कि मैं शेख अब्दुल्ला का समर्थन करता हूँ क्योंकि ये लड़का राजशाही के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ रहा है और कांग्रेस हमेशा राजशाही के ख़िलाफ़ रही है। यहाँ से KASHMIR का हमारे साथ नाता शुरू होता है। और अगर बाद का इतिहास आप देखें तो विनोबा अपनी भूदान यात्रा करते हुए KASHMIR पहुँचे तो कोई पंद्रह दिनों तक KASHMIR में रहे वो, और KASHMIR के हर तरह की समस्या के बारे में उन्होंने अपनी तरह से बात रखने की कोशिश की। और आज़ादी के बाद जब KASHMIR एक बहुत ही नाजुक दौर में था नाजुक दौर में था तब जिस आदमी ने KASHMIR के सवाल को उठाया और उसको एक बड़ा ही रचनात्मक मोड़ दिया, उसका नाम Jayaprakash Narayan है। तो हम लोगों का इतना पुराना KASHMIR के साथ एक कंसर्न और एक रिश्ता और KASHMIR के बारे में एक निश्चित दिशा रही है।
नहीं, जब आप अब कहते हैं कि KASHMIR को लेकर सरकार ने जो फैसला किया वो अलोकतांत्रिक है। तो ये आप इस नतीजे पर कैसे पहुंचते हैं?
जैसे ये चार लोग जिनका जिक्र गांधी जी ने किया, इनके साथ किसी ने बात नहीं की कि KASHMIR का अगर कुछ गड़बड़ लग भी रहा हो कि परिस्थिति ऐसी है कि कुछ नया कदम उठाना है, तो नया कदम उठाने से एतराज़ नहीं है, नया कदम कैसे उठाएंगे आप, इस सवाल इसका है। तो अगर उन लोगों को आपने अपने विश्वास में लिया होता, चर्चा में लिया होता, देश के बाहर बहुत सारे लोग हैं जो आपकी ही तरह ईमानदार हैं, आपकी तरह चिंतित हैं, उनको आपने विश्वास में लेने की कोशिश की होती और उसके बाद कोई रास्ता बदला होता आपने, तो भी हम समझ सकते थे।
शामिल किया होता।
आपने तो ये कहा कि बाहर से हमला होने वाला है, हमको पता चला हमला भीतर से हुआ। तो कितनी भयंकर बात है कि आपने फ़ौज को भी झूठ बोलने पर मजबूर कर दिया। आज तक हम लोग फ़ौज को कभी भी ऐसी राजनीति में इस्तेमाल नहीं करते थे। फ़ौज का कमांडर आकर झूठ बोल रहा है कि बाहर से रिपोर्ट है कि हमला हो सकता है, इसीलिए अमरनाथ यात्रा रोक दी गई और इसलिए सारा कुछ बंद कर दिया गया और क्रिकेटरों को वापस भेज दिया गया, लड़कों को कॉलेज से वापस भेजा क्योंकि बाहर से कुछ हो रहा है।
जी जी।
और जब सब कुछ हाथ में आ गया तो आपने हमला किया। तो कैसा लोकतंत्र बना रहे हैं?
तो आप इसे एक हमले की तरह देखते हैं,
बहुत ही हमले की तरह देखता हूँ मैं। मुझको जी, और मेरा सबसे बड़ा एतराज़ इसी बात से है कि आपने किस तरह काम ये किया।
कश्मीरी जनता पर हमला।
आपने इस तरह काम किया कि अब बाकी कोई राज्य कभी भी केंद्र पर विश्वास नहीं करेगा अगर ऐसी कोई परिस्थिति बनेगी तो।
जी, राज्यपाल ने वहाँ जो इस समय सर्वे सर्वा हैं, उन्होंने भी आश्वासन दिया कि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा।
जी, आश्वासन एक दिन पहले तक वो कह रहे थे कुछ नहीं, या तो वो भी झूठ बोलने की ट्रेनिंग लेकर आए हुए हैं या वो इतने अनजान थे, उनको भी इतना अंधेरे में रखा गया था कि बारह घंटे पहले भी उनको मालूम नहीं था कि क्या होने जा रहा है।
जी।
ऐसे तो लोकतंत्र नहीं चला सकते हैं।
तो KASHMIR पर जब आप अपनी बात रखते हैं और तो आप देखते हैं कि ये जो मुख्यधारा में एक एक स्थापना दी जा रही है तो उससे अलग जाते हैं। तो आप गांधीवादी होने के बावजूद, गांधी और जेपी के अनुयायी होने के बावजूद आप देशद्रोही कहे जाने लगते हैं, तो इसे किस तरह आप देखते हैं?
देखिए, यही लोग हैं। मैं तो बहुत छोटा सा आदमी हूँ, मुझको देशद्रोही कहें तो कोई बात नहीं है, लेकिन आपकी यही दिल्ली थी और इसी दिल्ली की सड़क पर Jayaprakash Narayan गद्दार है कह करके जुलूस निकला था, जिसके जवाब में जयप्रकाश जी ने कहा था कि जिस दिन जयप्रकाश गद्दार हो जाएगा इस देश में कोई देशभक्त बचेगा नहीं। यही लोग थे, यही लोग थे जिन्होंने आखिर में गांधी को गोली भी मार दी। तो असहमत के साथ असहिष्णु होना, ये इनके दर्शन में शामिल है।
जी।
मैं इनको समझाना ये चाह रहा हूँ कि सत्तर साल के लोकतंत्र के बाद तुमको भी अपनी ये भूमिका बदलनी पड़ेगी। असहमत के साथ सहिष्णुता के साथ संवाद करना सीखो।
जी, आप जो सत्तर साल कह रहे हैं और जो नब्बे साल आरएसएस को हो गए, आपने आरएसएस पर भी अपने विचार जाहिर किए और सावरकर को भी लेकर, तो आ, आपकी सावरकर पर क्या आपकी राय है, इस बारे में थोड़ा सा बताइए।
देखिए, सावरकर जो हैं वो बिल्कुल एक सामान्य औसत दर्जे का सामान्य बिल्कुल सत्ता की राजनीति में पड़ा हुआ जैसा एक पॉलिटिशियन होता है, वो उस किस्म के आदमी हैं।
यानी वीर सावरकर नहीं है।
मैंने कहा है एक जगह, वही दोहरा देता हूँ कि अगर सावरकर वीर हैं तो वीर शब्द का अर्थ बदलना पड़ेगा, क्योंकि वो वीरता की किसी परिभाषा में बैठते नहीं हैं।
जी।
और वो जो एक कहानी है उनके बारे में कि वो जहाज़ से कूद कर फ्रांस जा रहे थे, वो घटना अगर छोड़ दी जाए तो उनके जीवन में सिर्फ कायरता ही भरी हुई है।
जी।
तो मैं उनको कभी वीर कहता नहीं हूँ, लेकिन मैं इसका मतलब नहीं कि सावरकर का अपमान करता हूँ। उन्होंने जो किया, जो भी उनको लगा उन्होंने वो किया।
जी।
उसका आज जब हम दूर से बैठकर विश्लेषण करते हैं तो हम उनको बताते हैं कि उन्होंने कहाँ चूक की, क्या गलती की उन्होंने।
मतलब आप गुण दोष पर उनका आलोचना कर रहे हैं।
जी जी हाँ, मैं कभी भी ऐसा
आप ये कह रहे हैं कि सावरकर सावरकर हैं, ठीक है, पर वीर सावरकर नहीं।
नहीं नहीं, सवाल ही नहीं, सवाल ही नहीं है।
और आरएसएस को लेकर आपका आकलन?
तो ये सावरकर का ही ब्रेन चाइल्ड है, जो आरएसएस नाम की संस्था है।
जी।
दरअसल में इसके जो बौद्धिक पुरुष हैं वो तो सावरकर हैं। तो जब सावरकर जैसे आदमी क्या बौद्धिकता लेकर के कोई संगठन बनेगा तो इतना ही दरिद्र होगा जितना आरएसएस है, जिसके पास भारत की कोई पहचान ही नहीं है, जिसके पास भारत का कोई सपना ही नहीं है। तो सिर्फ अपने बाहुबल से तुम अगर ये सोचते हो कि तुम किसी देश के सपने को बदल दे सकते हो तो तुम बहुत गलतफहमी में हो। हज़ारों साल की कोशिशों से इस देश का मन बना हुआ है, हज़ारों साल की कोशिशों से इस देश की सामाजिक बुनावट बनी है, जिसमें बहुत सारे सूत्र धागे आकर के जुड़े हैं और ये देश दिख रहा है तुम्हारे सामने, जिसको तुम बोलते हो बहुत गर्व से कि KASHMIR से कन्याकुमारी तक हमारा देश एक है। वो देश एक इसलिए है कि बहुत सारे धागों ने मिलकर इसको एक आकार दे रखा है। इसमें से अगर तुम एक भी धागा खींचने की कोशिश करोगे, एक बार तुम खींच कर देख चुके हो, जब Mahatma Gandhi के रहते हुए भी हम दो टुकड़े होने से बच नहीं पाए, वो धागा खींचने की ही कोशिश थी। अब तो कोई उतना बड़ा आदमी भी नहीं है हमारे बीच।
जी।
इस समय अगर तुम कुछ धागे खींचने की कोशिश कर रहे हो तो तुम गिन नहीं पाओगे, इतने टुकड़ों में इस समाज को तोड़ दोगे। तो कम से कम हम जो इस धागे की कीमत जानते हैं, आवाज़ तो लगाएं, असहमति में हाथ तो उठाएं और कदम तो बढ़ाएं। ये तीन भूमिकाएं मैं देखता हूँ।
हाँ, मैं इसी में ये पूछ रहा था, जैसे आपने गांधी और आरएसएस इस सब की बात की, पर आरएसएस भी अपनी स्वीकृति के लिए, अपनी मान्यता के लिए हमेशा गांधी जी को कोट करता है, नेहरू को कोट करता है, जेपी को भी। आप जेपी के भी बहुत करीब रहे। वो कहते हैं कि गांधी जी ने भी संघ की तारीफ़ की, अनुशासन की और उस उनके शाखा की। नेहरू जी ने भी एक बार इनवाइट किया और जेपी ने भी एक बार कहा कि अगर संघ फासिस्ट है तो मैं भी फासिस्ट हूँ। तो इन सब का इस्तेमाल वो अपनी स्वीकृति के लिए करता है। तो क्या इन लोगों में भी कोई भ्रम की स्थितियां थीं या जिसका फ़ायदा संघ ने लिया?
देखिए, झूठ को खड़े होने के लिए हमेशा सच की लाठी चाहिए, उसके बगैर झूठ खड़ा नहीं हो सकता है। तो ये जितने उदाहरण आप दे रहे हैं, ये उदाहरण बराबर वो लोग दोहराते रहते हैं, बराबर दोहराते हैं, और इसमें सत्य कुछ भी नहीं है।
जी। लगातार दोहरा रहे हैं। जी।
न तो गांधी का कोई रिश्ता आरएसएस के साथ रहा है, न गांधी जी ने कभी आरएसएस की प्रशंसा में कोई बात कही है। <coughs> Jawaharlal Nehru ने जिस बारे में वो लोग कहते हैं, तो कम से कम एक दर्जन डॉक्यूमेंट तो आज पब्लिक डोमेन में खुले हुए हैं Jawaharlal Nehru के, जिसमें Jawaharlal Nehru आरएसएस या ऐसे तमाम सोच के बारे में क्या सोचते हैं वो बात उन्होंने रखी है। और Jayaprakash Narayan की बात तो इतने नज़दीक की है कि शायद उनको बोलने में भी शर्म आनी चाहिए, क्योंकि आपने ही जो कोटेशन कहा अभी, उसका कंटेक्स्ट बिल्कुल अलग है, एक अलग संदर्भ में वो बात कही गई है।
जी। जी।
उस संदर्भ से काट करके उस बात को आप इस्तेमाल करने की कोशिश मत करो। तो जिस लिए उन्होंने कहा, जब हमारा ये आंदोलन चल रहा था, संपूर्ण क्रांति का आंदोलन, और इस आंदोलन के साथ जो कोई भी जुड़ रहा था, इंदिरा जी उनको किसी न किसी तरह से डिस्क्रेडिट करने में लगी हुई थी।
जी जी।
उस समय उन्होंने जनसंघ को, जो उस समय जनसंघ थी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ था वगैरह वगैरह, जो ग्रुप था, वो भी हमारे आंदोलन के सपोर्ट में था, और तब उसको उन्होंने फासिस्ट कहा था। तो Jayaprakash Narayan जी ने ये कहा और पब्लिक मीटिंग में कहा, कहीं ऐसे जगह पे नहीं कहा।
जी जी। आ, मतलब आ, उस संदर्भ से अगर हम उसे काट देंगे तो उसके अर्थ बदल जाएँगे।
जी जी, उसका अर्थ बदल जाता है।
जैसे आ, वो पटेल को भी इन दिनों कोट कर रहे हैं लगातार, और हर बात में सरदार पटेल की भूमिका और उसे कांग्रेस से इतर बताना और गांधी और नेहरू से अलग बताना, तो उसे उस बारे में कुछ बताएँ।
जी जी। हम्म हम्म। हाँ हाँ। तो गांधी से लड़ नहीं सकते हैं, इसीलिए इस तरह की चीज़ें खड़ी करते हैं कि शायद इनके द्वारा कोई लड़ाई लड़ी जा सके।
जी।
लेकिन उनको ये मालूम नहीं है कि सरदार पटेल और Jawaharlal Nehru दोनों गांधी की आभा के बगैर कुछ भी नहीं है। उनमें जो कुछ भी दिखता है वो सिर्फ गांधी का तेज है जो दिखता है। तो उस बात को आप समझ नहीं सकते हो, इसलिए कि आप कभी उस धारा के आदमी नहीं रहे हो।
तो जैसे आप गांधीवादी हैं, आप लगातार देख रहे हैं, इस बार मैंने आपको बहुत मुखर देखा ऐसे इस मामले में कि गांधी जी का चरखा भी उकाते दिखाई दे रहे हैं हमारे प्रधानमंत्री जी, और अब वो डेढ़ सौवीं वर्षगांठ जो मनाएंगे और पूरा उस अक्टूबर से सितंबर से वो शुरू हो जाएगा कार्यक्रम। इस संदर्भ में एक गांधीवादी, आप इतने सालों से लगातार काम कर रहे हैं, उसमें आप किस तरह से देख रहे हैं चीज़ों को?
देखिए, हम लोगों के साथ दिक्कत यह है कि हमको जो तरीका समझ में आया है गांधी जी के साथ काम करते हुए, वो तरीका समझ में आया है कि लोगों के बीच में काम करना है। और जो हमारा मीडिया है, जहाँ चर्चाएं होती हैं, वो लोगों के बीच से अलग काम करता है, उसके लोग कुछ और ही हैं, इसीलिए हम लोग कभी उसके फोकस में नहीं आते हैं।
इसीलिए कभी इसी कॉन्टेक्स्ट में Jayaprakash Narayan जी ने कहा था कि हम लोगों को टाइम्स ऑफ इंडिया की हेडिंग में खोजने की कोशिश मत करना, हम वहाँ मिलते नहीं हैं, हम जहाँ मिलते हैं वहाँ टाइम्स ऑफ इंडिया पहुँचता नहीं है।
जी जी।
तो हम लोग बहुत मुखर रहे हैं।
जी।
शायद ही कोई मौका देश में ऐसा हुआ होगा जब गांधी वालों ने ज़ोर से आवाज़ नहीं उठाई, लेकिन वो आवाज़ पहुँचती नहीं थी।
पर ये शायद पहली बार हुआ है कि आपको देश तोड़ने का षड्यंत्रकारी एक गांधीवादी को बताया गया है, औरों के लिए तो तमाम बातें कही जाती रही हैं।
हाँ। जी।
तो इस संदर्भ में आप क्या कहना चाहेंगे?
उड़ीसा में किसी ने पूछा मुझसे ये,
जी, वो थोड़ा सा उस उसका बताइए कि क्या हुआ वहाँ।
दरअसल ऐसा है कि मैं कुछ दिनों से, कोई समझिए दो साल से एक नया सिलसिला शुरू किया है मैंने कि KASHMIR से कन्याकुमारी तक जहाँ घूमता रहता हूँ, कोई मोटे तौर पे एक दर्जन सवाल हैं गांधी जी के बारे में जो हर जगह पूछे जाते हैं, थोड़ी भाषा बदलकर, थोड़ी स्थानीय परिस्थिति देखकर, लेकिन सवाल एक दर्जन है।
जी।
उन सारे सवालों को मैंने लिस्ट किया है और लिस्ट करके मैंने एक व्याख्यान माला का उसको रूप दिया है।
जी, तो भुवनेश्वर में भी यही व्याख्यान माला थी।
जी, तो इसी व्याख्यान माला के तीन कड़ियों को भुवनेश्वर में आयोजित किया गया था, जिसमें गांधी और भारत का विभाजन, गांधी और Jawaharlal Nehru और गांधी और आज, ऐसी तीन विषय रखे गए थे।
जी।
तो जब गांधी और विभाजन की बात होती है तो ये सारा कुछ उसमें सिमट आता है। तो उसमें तो RSS भी आ गए, सावरकर भी आ गए उसमें, और बहुत सारे लोगों की भूमिका आ गई।
तो इसी से RSS वाले आहत हो गए। जी।
दूसरे लोगों को वो दिक्कत नहीं हुई, इनको बहुत दिक्कत हुई है, क्योंकि इनको लगता है कि अब देश में तो हमारी ही आवाज़ है, दूसरी कोई आवाज़ होनी नहीं चाहिए। और मैं व्याख्यान के बाद लोगों को आमंत्रित करता हूँ कि आपको कुछ भी सवाल पूछना हो या मुझसे असहमति व्यक्त करनी हो तो आप अपनी बात कहें।
जी।
मुझको ऐसा बताया गया कि हर दिन सभा में RSS के जो वहाँ के सबसे शिखर के लोग हैं वो सभी आकर बैठते थे। सभी ने बातें सुनी, उसमें से मुझको कहना चाहिए कि दो तीन लोगों ने आकर के मंच पर मुझको बहुत बधाई दी कि आज तक कभी इस तरह से इतिहास हमने सुना नहीं था। फ़ोटो खिंचवाए मेरे साथ, वो सब हुआ। और दूसरे दिन ऐसी खबर सुनी कि वहाँ से इतनी दूर कंधमाल जहाँ मैं पहुँचा भी नहीं था, वहाँ के थाने में एफआईआर दर्ज की गई। तो मैं थोड़ा हैरान भी हुआ कि बात तो वहाँ कुछ हुई नहीं थी, लेकिन जो भी हुआ।
जी जी।
दूसरे दिन पता चला कटक में की गई एफआईआर।
जी।
जब मंगवाई हमने तो देखा कि दोनों एफआईआर एक ही जगह से बने हुए हैं, शायद बांट दिया गया है कि सब जो जहाँ करें वहाँ करो, ठीक है।
बांट दिया गया है अलग अलग जगह। जी।
तो मैंने उड़ीसा में कहा कि आपने दोनों तरह का उपहार दिया है, प्यार भी बहुत दिया और ये भी दिया, दोनों को लेकर जाता हूँ, मैं कहीं छोड़ कर नहीं जाऊँगा यहाँ से।
जी। तो जैसे आपने वो सवाल भी इकट्ठा किया और उसकी एक गांधी और आज है ना, तो अब आप हम इस बात को अगर हम समापन की तरफ ले जाएं तो गांधी अगर आज होते तो वो आज के समय को फिर किस तरह देखते और किस तरह हमें बताते?
गांधी जी की दो ही बातें हैं जो किसी भी समय पर आप फिट कर दे सकते हैं, सच बोलना और सच का काम करना। तो गांधी अगर आज होते तो सच बोलते कि तुम गलत कर रहे हो, और वो काम करते जो इस गलत को काटते हैं। वही करने की बहुत छोटी कोशिश में हम लोग भी लगे हुए हैं, क्योंकि नमक तो कहीं गांधी का ही भीतर है, वो बार बार आवाज़ देते हैं।
जी। बेशक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस बातचीत के लिए। तो जैसे प्रशांत जी ने कहा कि सच बोलना है, शायद यही सबसे बड़ा इस समय बड़ा सबसे बड़ा काम या जोखिम का काम यही है, और अगर हम सच बोलेंगे तो शायद अपनी जिम्मेदारी को निभा पाएंगे।
जी जी बिल्कुल।
इसी के साथ देखते रहिए NewsClick। धन्यवाद।